एक लेक्ट उन्यूर में आपका स्वागत है दोस्तों कैसो आप सब आसागर तो बहुत अच्छोंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते गरीन लाइट आ रही है पर यहाँ पर दोस्तों डिस्पले बिल्कुल भी नहीं आ रही है यानिकि बहुत धीमी चल लिए ठीक है अब आपको एक पर दिखा देता हूं थोड़ा कैमरे में फोकस करके तो मैं थोड़ा इसमें वीडियो बनाने की कोजिस कर रहा हूं जिससे कि आपको दिख जाए कि क्या प्रोब्लम है ठीक है थोड़ा मैं पास से भी दिखा देता हूं बहुत मंदी जल लिए यानि कि कहने से नहीं चल लिए यहां पर तो अभी मैं थोड़ा फॉन की टोर्च भी दिखा देता हूं कुछ नंबर लिखे वाए दिख जाए आपको अभी वैसे मैं दुबार से ओन करके दिखाऊंगा ठीक है अभी यहां पर आपको नहीं दिख पार होगी अभी मैं यहां पर दिखान यहां पर यहां पर चल जा रही है और कभी नहीं चल जा रही है आप देख से तो कितनी फिक्की पढ़ चुकी है ठीक है यहां पर सोनी लिखा भी है ठीक है दोस्तों तो यहां पर लिखा भी आ चुका है और यहां पर दोस्तों कभी जैसे कि हम इसे बंद करके दुबार चल तो अब दोस्तो पहले से बंद करते हैं ठीक है यह पर बंद किया यहां भी की सबसे पहले बहुत है को थो पहले जो आप भाई आधे जो हमारे यह पर दुकान पर भाई हा रहते हैं उन्होंने दोसतोई यह कैपिस्टा बदल टा ठीक है कैपिस्टा बदलने के बाद दोस्तोई फिर से यही कर द tę यहल showing us UK झाले career अब दोस्तों इसे दिखत को खतम करने के लिए पहले चैकर्न होता है सब्सब्स पहले दोस्तों हमें बैक लाइड च्रेक करने होती है अगर डाइड दोस्तों मेतर से चल लिया तो ठीक है तो ने कि बैक तो सबसे पहले मैं इसका बोर्ड निकाल लेता हूं ठीक है अगर दोस्तों अच्छी बात है साथ में बैल आइकन प्रेस के लेना जैसे कि आपको लेक्न से लेटे निवीडियो मिलते रहें तो इन पर पहले मैं आपको वोल्टेज चेक करा देता हूं वोल्टेज कितनी आनी चाहिए ठीक है मैंने यहाँ पर दोस्तों अभी मैं आपको लगा के दिखा देता हूं इसे प्लक को ठीक है यहाँ प्लक लगाया मैं बोर्ड में वो यहाँ पर यानि कि स्विचोन किया गिरी लाइट आ चुकी है आप देख सेते हैं ठीक है यहाँ पर पर अभी चल ली हुई है आप देख सकते हैं बिल्कुल भी बंद नहीं है अब दोस्तों इसे में बंद कर देता हूं फिर इसमें बाद में क्या चेक करना है उसके बाद 51 यानि की वोल्टेज भी ठीक है हमने कैपिस्टर भी ठीक डाला हुआ है और सब चीज दोस्तों वोल बार से सहोन करता हूं अभी तो मैंने वैसे यहां पर बैक लाइट का तार अधा दिया है दुबार से मैं पर अगर आप मोडूल लगाना चाहते तो कैसे कैसे लगाएंगे अभी मैं यहां पर वोल्टेज यहां पर मिलती हमें 12.17 तो दोस्तों प्लस और माइनस वोल्टेज यहां जाए यहांने कि 12 वोल्टेज ठीक है 12 वोल्टेज आप देख सकते हैं यहां पर बार वोल्टेज और यहां पर हमें यह वाला मोडूल लगाना है अब दोस्तों कैसे लगएगा मैं वो भी आपको दिखा देता हूं इसमें दोस्तों हमारे दो तार होते हैं एक ब्लेक यह नहीं की तीन तार होते हैं ब्लेक, रेड और येलो यह कैसे कैसे लगेंगे वह मैं यहाँ पर आपको अभी फाइनल दिखाने वालू तो 12 वोल्टेज के लिए होते हैं रेड और ब्लेक ठीक है तो सबसे पहले हमें यहाँ पर इसमें प्रिंटिंग बनानी होगी क्योंकि पहले वाले जो सोल्डर होते हैं उसमें दोस्तों पॉलिस लगी होती है ठीक है क्योंकि कस्टुमर के पास भी गई थी कभी बंद हो जा रही है, कभी चालू हो जा रही है तो दोस्तो रीजन क्या है हमारा यही रीजन हो सकते हैं कि यह तो वोल्टेज ड्रोप हो रही हो क्योंकि बैकलाइट तो हमारी ठीक है वोल्टेज ही ड्रोप हो रही हो कि हमने कैपिस्टर भी सही डाल दिया है तो दोस्तो इस बैकलाइट को यानि कि चलाने के लिए हमें यह म हो गया हमारे black तो यहां पर दोस्तो बारे voltage पर जो हमने red और black और जो कि हम दोस्तों से ground मानते हैं तो यहां पर हमने इसे दोनों को लगा दिया अभि ब्लेक वाला भी लगा के दिखा दिता है तो आपको ठीके ब्लेक वाला यह रहाए तो और दोस्तों किसी भी मोडूल में आपके मिल सकते रैड और ब्लैक मिलेंगे जादे तर अगर यह वाला मोडूल है तो फिर उसमें दोस्तों येलो वाला वायर हो जाता है येलो वायर होता है ठीक है पिले वायर होता है वो कहां पर लगान होता है अभी मैं वह भी दिखा देत तो आपको थोड़ा मोडूल में आप देख लिए तीन तार है ठीक है रैड ब्लैक और येलो और तीसरा ये जो येलो वाला वायर होता है ये हमें दोस्तों पांच वोल्टेज पर लगान होता है यानि कि इसे बस एक सिंगनल देने के लिए यानि कि जब चलती है तो उसे सिध नंबर फोर यानि कि पहले पे रहता है तो यहाँ पर दोस्तों हमारे लिखा भी है ग्राउंड है वी एनिये और एनाइवी है तो इनसे कोई मतलब नहीं है क्योंकि हम आपको बता रहे हैं बस इस से आप यहाँ पर कनेक्शन कर सकते हैं तो हमने यहाँ पर बैक लाइट का लगा दिया है लगाने के बाद दोस्तों अब हमें देखने होगा कि हमारे ल Alexa फिर भी बंद होती है यह नहीं होती है क्योंकि हमने पूरा मोट्रिल लगा दिए आपको तो पता ही होगा क्योंकि मोट्रिल लगाने से यहाँ पर चल जाती है ठीक है यहाँ पर लाइट आ अब बिल्कुल बिलू आ चुकी है तो यानि कि आप भी अपनी LED को ऐसे ठीक कर सकते हैं जैसे हमने आपको मोडिल लगा के दिखाया सिर्फ 12 वोल्ट से चलता है तो अब करें सब को वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें शेयर करें मिलते हैं